अलो बुट इवनिंग स्टूदेंट्स टुडेए न 11 लास फिजिक्स वी आर कंटिनिंग विद्ध टॉपिक विच्छ इस्टरडे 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 मोशन इन वन दाइमेंशन बच्छो अभी हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है और इसके पहले अभी लोग वेक्ट नहीं किया है तो आप इसके लेक्टर पहले देख लेना क्योंकि वेक्टर का कुछ-कुछ कॉंसेप्स अभी हम लोग इसमें यूज करेंगे तो मोशन इन वन दाइमेंशन में वी हाड स्टॉडी अबाउट कुछ टॉपिक्स अभी हम लोगों ने ले लिए छोड़ी छोड अभी हम लोग ले रहे है तो जो स्टॉडी रहेगी स्टॉडी अभी हम लोगों ने इसमें लिया था रेस्टेंट मोशन रेस्ट अंड मोशन हम लोगों ने बोला था रिलेटिव टर्म से इसका बहुत क्लासिकल एक्जाम्पल है क्या एन अबजेक्ट प्लेस इंसाइड अभी बस इन अबजेक्ट इस प्लेस इंसाइड इंसाइड बस देन फॉर दी परसन वी सिटिंग इंसाइड जी बस दी आपका कुछ सामान बस के अंदर रखा हुए आप उसको अबजर्व करोगी तो रेस्ट पर लेकिन कोई ग्राउंट से अगर अबजर्व कर रहा है इस समबडी इस अबजेक्ट इस सम्वेर फ्रम आउटसाइड दी बस देन एट अपीर सुबीन मोशन तो यह रेलेटिव ट रखते हैं कि और अब्जर्वरससे ऐटाच्श आप यह मथो क्या करते हैं में। उसको कोडिने डाचसस के रिसपेक्ट में हम लोग उसे अब करते हैं कोडिने डाक्राउर्व Georg По जिस point से अभी आप object का motion study कर रहे हैं उससे आपने attach कर दिया किसको coordinate axis को क्योंकि coordinate axis के बिना अभी हम लोग कभी भी position नहीं बता सकते किसी भी object ही अगर position बता नहीं है then you have to define a set of coordinate axis जिसके respect में distances measure करेंगे और उसी के respect में position अगर change हो रही है तो object motion में है और अगर किसी origin के respect में या किसी frame के respect में अगर position change नहीं हो रही तो respect है तो यह पढ़ लिया था फिर उसके बाद अभी हम लोगों नहीं यह बोला था one dimensional motion two dimensional motion and three dimensional motion अगर किसी motion को describe करने के लिए सिर्फ एक variable और time की जरुएत है तो one dimensional motion इसका example लिया था insect moving on a wire which is fixed between two poles फिर two dimensional motion में x y and t if the motion of the object can be described in terms of two variables जैसे suppose कोई example कोई insect इस board के उपर move कर रहा है अगर कोई insect इस board के उपर move कर रहा है तो उसकी position अभी हम लोगों को किसके terms से बतानी पड़ेगी हम लोगों को x और y के terms में x और y यह position है थोड़े समय बाद यहाँ पर आ गया to x की बाली भी change कोई y की बाली अगर यहां कहीं पर आगया तो x की वाली जोई कोई, y की वाली दे के तो दोग गया, So if object is moving on a plane, then we say that only x, y and t are required. If the object is flying, if the insect is flying, if the bird is flying, then to describe the motion, three variables are required. और motion की बहुत अच्छी definition एक ये भी है, किसके टर्म्स में, if any one of the coordinates बहुत ही अच्छी definition है अगर rest और motion की एक और नई definition आज अभी हम लोग ले रहे हैं if any of x, y or z changes with respect to time then the object is in motion object जो है motion में रहे है and if x, y and z remain constant then we say then we say that the object is at rest example के लिए हमारी की घर के lawn में या हमारी घर की parking में ports में जो गाड़ी खड़ी है उसकी position रात भर change नहीं हो रही है मतलब अगर हमने इस point को origin माना then the position of my vehicle neither x is changing nor y is changing nor z is changing with respect to time and the same thing will continue to happen throughout the night लेकिन if I am sitting here and if I am trying to observe x, y and z with respect to time and somewhere in the night time it happens x, y or z are changing with respect to time it is a matter of worry मतलब गाड़ी कोई लेकर जा रहा है हम यहाँ पर हैं और उसको observe कर रहे हैं क्या observe कर रहे हैं x, y, z observe कर रहे हैं time के respect नहीं और time के साथ साथ अगर x, y, z change हो रहा है मान लीजे राच में change हो रहा है तो राच में कोई लेकर जा रहे है दिन में चेंज रहा है तो दिन में लेकर जा रहा है हम तो सिर्फ आपको सिर्फ सम्झाने के लिए एक एक्जाम्पल दे रहे हैं कि राज भर एक्स वाई जेट की वाल्यू विद रिस्पेक्ट टाइम चेंज नहीं होगा चलो अब आजाएं आगे नेक्स टॉपिक तो बच्चो इसमें फिर अभी हम लोग नेक एक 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 और आगे जोगी वी कार्ड अगर स्ट्री कंशनों ओड़ी करना तो अभी हम लोग कभी इतनी बड़ी कार या इतनी बड़ी ट्रेन नहीं बनाने वाले we will be assuming the very large size object into what into a point to point object किया point object का concept बहुत important है बच्चों मेकानिक्स में there is nothing as such which can be compared to a point in actual life कोई भी object को आप point object जैसा compare नहीं कर सकते क्योंकि ना तो इसमें length होती है ना breadth होती है ना height होता है कुछ भी नहीं होता कोई भी रामिशन नहीं होता है ना so there is no such practical object which can be compared to a point but for calculation purposes हमारे पूरे mechanics में हम लोग calculations के लिए objects को point object जैसा मान लेते हैं जैसे example के लिए if you are trying to move if you are trying to move from here to Delhi the distance covered is suppose 670 kilo meters distance covered will be 670 kilo meters इसमें x भी चेंज होगा y भी चेंज होगा हो सकता है z भी चेंज हो क्यों क्योंकि हो सकता है there is a slope है ना so if you are moving in a car then the value of x y z may change x y z change होगा लेकिन इसमें अभी हम लोग क्या बोल सकते हैं के size of the object size of the car is very small as compared to the distance travelled अगर size of the distance travelled is very very small as compared to the distance travelled then it can be assumed to be a point object तो आप car को एक point जैसा मान सकते हो कार जितने भी size की है उसका size is compared to the distance आप एक छोटा सा point ले सकते हैं अब आ जाते हैं next concept और बच्छो अब next concept है बच्छो आप हम लोग जो ले रहे हैं that is what the distance this is a very important concept क्योंकि यही से अभी हम लोग कहते हैं motion in one dimension जो है वह actual में start होड़ा motion in one dimension को अभी हम लोग linear motion भी बोलते हैं या rectilinear rectilinear motion motion in a straight line और अभी हम लोग कुछ भी इसको बोल सकते हैं अब हम लोग इसमें जो पढ़ने वाले हैं सबसे पहला concept भी लोग ले रहें that is distance distance and displacement दोनों चीजों को अभी हम लोग एक साथ cover करेंगे since we have studied about vectors तो displacement भी अभी हम लोग बता पाएंगे जिन लोगो नहीं पढ़ा nothing to worry about हम conceptually आपको ऐसे explain करेंगे कि सारी चीज़े एकदम clear होता है तो अभी हम लोग यह कहते हैं suppose if you are moving from A to B suppose you are moving from one station to another station suppose you are moving from Agra to Delhi this is Delhi तो इसमें हम लोगों ने कौन सा इसमें path follow किया यह तो पता नहीं actually आगरास से डेली के बीच में perfect straight line तो possible नहीं होगी there may be some curves तो A से B के बीच में मा लीजे आपने कुछ ऐसा रास्ता फॉलो किया तो अब इसमें अभी हम लोग यह बोलते हैं if the object is moving from A to B on this path or on this path then length of the actual path which is covered the length of the actual path which is covered is termed as what the distance मनलब आपने actually कितना length cover की है उसको अभी हम लोग क्या बोलते हैं distance बोलते हैं और यह distance जो है बच्चो एक scalar quantity है मनलब इसमें कोई sense of direction नहीं है मनलब आपने यह इतनी length cover करी फिर इतनी length cover करी फिर यह length cover करी if you are adding all these lengths यह सारी length को अगर आप add करोगे तो आपको total length मिलेगे और total length को अभी हम लोग बोलते हैं distance और distance अभी हम लोग बोलते हैं the length of the actual path which is covered और displacement displacement अभी हम लोग बोलते हैं आप कोई भी path को cover करें किसी भी path पर चलें suppose आप A से B तक move कर रहे हैं on different paths अब अच्छे समयगा I am marking one more path अब suppose for example if you are having the first path this is the second path and this is the third path and these are the two points अभी तो इसमे अभी हम लोग बच्चो देखो distance traveled on the third path is greater than the distance traveled on the second path and this is greater than what the distance traveled in the first path सबसे ज्यादा distance traveled कहां पर आएगा सबसे ज्यादा distance traveled third वाले path यह तो दिखी रहा होगा मालब यह तो देखकर ही बता सकते हैं just by judging eye judgment you can say that distance traveled will be larger हमने intentionally बनाए भी ऐसे हैं कि आपको clearly दिख जाए कि कौन सा वाला distance जाता है तो distance traveled for the third path will be larger मालब length actually जो cover करना पड़ेगा वो third path में ज्यादा cover करना पड़ेगा कोई और आकर बोलेगा कि यह second वाला path क्यों नहीं लिया इसमें तो कम distance दिख रहा है बिल्कुर सही है so we say that distance covered in this second path will be smaller third वाले path में sorry first वाले में और भी कम आएगा so distance अगर इन में compare करें to distance for three is greater than distance for two and this will be greater than distance for one अब displacement की बात करें तो displacement बच्चों अब यह में कहते है it is the shortest distance joining the initial to the final position अब distance बच्चों क्या है length of the actual path displacement के बारे में क्या पूरता है displacement की simple सी definition अभी हम लोग लिख ले रहे है क्या the shortest distance vector joining the initial to the final position इसको displacement को लें है हो सकता यह physically exist नहीं करें physically exist नहीं करें यह मतलब क्या है हो सकता भई यह जो shortest distance वाला रास्ता है आप उस पर चल नहीं पाएं हम इससे मतलब नहीं है I am saying that the shortest distance vector joining the initial position this is the initial position and this is what the final position इसको join करने वाला बच्चो shortest distance vector वो displacement कहला है हो सकता है इनर बीच में एक river आ रही हो हो सकता है बीच में एक building आ रही हो shortest distance but physically we say that displacement is what the shortest distance vector joining the initial to the final position अब देखो अब इसमें क्या कह सकते है distance और displacement में से कौन सा ज़्यादा है distance और displacement बच्चो कौन सा ज़्यादा है तो देखर अब यह लोग कह सकते है distance जो है it will always be larger distance traveled will always be larger displacement displacement जो है देखो यह कम रहेगा यह हो सकता exist करे हो सकता physically नहीं भी exist करे लेकिन shortest distance vector joining the initial to be final position आप किसी भी path पर move कर रहे हूँ जैसे आपने यहाँ से चलना शुरू किया और आप इसमें कैसा चले final position ही आगई displacement बताना तो कैसे बताऊगे initial position लो और final position लो उनको join कर तो बहुत simple से चीज़ है initial position ले लो और final position ले लो दोनों को join कर तो और एक arrow लगा दो arrow कहां से कहां की तरफ रहेगा initial position से final position की तरफ अब हम लोग इसको simple कह सकते है कि बच्चो यह जो है displacement यह एक vector quantity है this is a vector quantity और यह distance जो है बच्चो एक scalar लो scalar में अभी आप कभी भी direction नहीं बताते हैं अभी हम लोग इसमें यह कहते हैं कि आप हम लोग कभी भी यह नहीं बताते हैं कहां से चल कर कहां पर पहुंचें अभी हम लोग यह बोलते हैं कि फर्स्ट वाले पर अगर आप चले तो फर्स्ट वाले पर हो सकता डिस्टेंस आपका 60 किलोमीटर हो यह distance on the second is 70 किलोमीटर और हो सकता यह 90 किलोमीटर लेकिन आप इसमें किस direction में मूव कर रहे हैं यह कभी पता नहीं चलता किसमें डिस्टेंस में तो अभी हम लोग कहते हैं इट डिस्टेंस में तो अभी हम लोगों को डिस्टेंस से पता चलता है अब displacement में यह जरूर कहते हैं कि shortest distance vector है और उसमें यह पता चलता है कि यह initial position यह final position and initial position to final position यह direction of the vector दे देता है अब देखो अब हम कुछ चीज़ें आपको पताते चलते हैं जैसे अभी हम लोग यह दो points अभी रभ नहीं करेंगे एक पहला point इसका यह पहला point दूसरा वाला यह है दूसरा यह है यह अभी हम लोग क्या कर रहा है characteristics लिग रहा है distance के और displacement के और दीरे दीरे और इनको बढ़ाते जाएंगे अब चलो next आगे concept लेने रहें तो distance के बारे में पता चल गया it gives you what the length of the actual path covered displacement it is the shortest distance vector joining the initial position to the final position तो यह vector quantity है vector quantity है मतलब इसमें दो चीज़े रहेंगी एक तो magnitude रहेगा और दूसरा direction रहेगा तो direction की अगर बात करें तो बच्चो direction क्या रहेगा direction will be from the initial position to the final position यह अभी हमने यहाँ पर बता दिया रख लिया लिए कि अगर कोई object यह सा कुछ चल रहा है तो इसका direction कैसे बता हुए displacement का starting वाला point यह है initial position final वाली position यह है इसको join कर दो यह displacement आ गया and displacement will be represented by what AB और इसमें direction की असर रहेगा इसका direction will be from A to B from the initial position to the final position अब आगे चलते हैं अब इसमें थोड़ा सा और सोच कर देखना क्या कि अगर अभी हम लोग किसी एक point से चलकर हम लोग अगर इसी point पर वापस आ जाएं तो क्या होगा क्या इस सारी link को आप add करोगे तो क्या मिल जाएगा the total distance लेकिन displacement क्या होता है initial position को final position से join करना है initial position भी यह है बच्चो और final position भी यह है तो अभी हम लोग क्या बोलेंगे if the object starts and ends its journey at the same point अगर उसी point से शुरू करके उसी point पर journey अगर खतम कर रहा है तो अभी हम लोग क्या बोलेंगे displacement इसका 0 आएगा तो displacement 0 कब होता है when the object starts and ends its journey at the same point कुछ बहुत काम की चीज़ें बता रहे हैं अभी हम उनको note करते जाना अगर कोई object अपनी journey किसी एक point से start करकर उसी point पर खतम कर रहा है तो displacement कितना आजागा जीरू क्यों होता है जीरू क्यों होता है जीरू क्योंकि अभी हमने बुला initial point को final point से जॉइन कर दो initial position को final position से जॉइन करो तो वो आपको क्या देता है displacement initial position की बच्चों यही है और final position यही है अब इसके बारे में कुछ चीज़ें और बता देते हैं displacement के बारे में यह रफ करते रहें अब इसमें suppose for example कोई object जो है ए पर रखा हुआ है now we are considering a simple example of motion in a straight line अगर कोई object straight line पर चल रहा तो क्या होगा अगर कोई object a से चलकर b तक गया and if there is a straight line motion मनलब यहां से चलकर यहां पर गया तो distance कितना होगा distance यही होगा displacement कौँ सा होगा तो displacement भी बच्चों यही रहेगा तो अब यह हम रूख क्या बोलेंगे length of the actual path covered will be a b suppose यह 100 meters and magnitude of the displacement तो magnitude of displacement भी बच्चों सेम ही रहेगा क्यों क्यों क्योंकि shortest distance vector object straight line पर चल रहा है हम लोग क्या बोलते हैं अगर यह object a से चल रहा है b तक जा रहा है और ऐसा कुछ रास्ता follow कर रहा है तो क्या होगा हम लोग बोलेंगे यह तो हो जाएगा distance length of the actual path covered और displacement कौन से रहेगा यह वाला तो कौन सी चीज बड़ी है हम पहले बता चुके क्या कि distance जादा रहेगा और displacement कैसा रहेगा displacement इसमें कम रहेगा तो displacement बच्चों देखो कम है अगर आख इस रास्ती पर चले तो क्या होगा distance पहले से तो कम है लेकिन उससे भी कम क्या है displacement का magnitude अगर इस रास्ती पर चले तो क्या होगा displacement जो है displacement बच्चों अभी भी यह है displacement चेंज नहीं हुआ लेकिन length of the path यानि distance अभी भी जादा है लेकिन अगर इसी रास्ती पर चले if the object is moving on a straight line motion in a straight line from A to B तो क्या बोलेंगे तो अब हम लोग इसमें यह बोलें कि बहुत important illusion है क्या कि distance will be equal to the magnitude of displacement यह बात समझ आ गही तो distance will be equal to what magnitude of displacement नहीं तो अगर कर्ड बात पर चल रहा है if object does not move on a straight line अगर कोई object straight line पर नहीं चल रहा है तो क्या होगा ऐसा कुछ चल रहा है तो क्या बोलेंगे distance जो है ज्यादा रहेगा distance will be greater than the magnitude of displacement सारी चीज़े clear करते जा रहा है अब देखो इसी straight line को अगिन लोग और आगी तर्ची नियू कर रहा है तो इसी straight line motion को अगिन लोग और आगी तर्ची नियू कर रहा है एकिए suppose for example an object moves from a to b now we are defining what displacement अब ये object अगर a से b move कर रहा है तो अभी हमें displacement बताना है और displacement is what? displacement बताने के लिए अगर हम लोग क्या कर रहा है अगर हम लोग क्या कर रहा है एक origin define कर रहा है we are taking this as the origin जिसके respect में जिसके respect में अभी हम लोग इसकी position बताने वाले है तो suppose a point कि ये initial position एक जीरो है a point की जो position है वो एक जीरो है मतलब अभी हमने ये देखा कि हम इस point से अपनी गाड़ी का displacement मेसर करने की कोशिश कर रहा है if this is the origin my vehicle is lying at a distance of suppose 10 meters यहां से 10 meters धूर हमारा vehicle खड़ा है अब उसको start किया थोड़ा सा आगे तक ले गए तो क्या होगा अब कुछ final position रहेगी बच्चो इसमें और ये final position suppose x1 है तो क्या होगा बच्चो इसमें अभी हम लोग क्या कह सकते हैं we can say that a b the straight line or the shortest distance vector joining the initial position to final position इसको displacement गोत है तो displacement actual में हुआ कितना है हम origin से position देख रहे हैं यह origin है बाहर गाड़ी खड़ी है x0 फिर उसके बाद वो straight line पर move करी suppose this is moving in a straight line तो इसकी final position बच्चो x1 आ गई तो displacement क्या जाएगा a b अभी हम दों कह सकते हैं will be equal to o b minus o a o b is what o b is the final position और o a क्या है बच्चो initial position यह बात तो शार समय आ जाती है कि बहुत संबल सी चीज़ बोली है suppose यह 10 meters है और यह वाला suppose 80 meters है तो अभी हम लोगों ने बोला था origin से 10 meters दूर रखी है जब चलाकर कोई ले गया तो 80 meters दूर चला गया तो actual displacement कितना हुआ actual displacement यह हुआ है और इसको अभी हम लोग displacement बोलते हैं और इसको vectors terms में अभी हम डिफाइन करते हैं और यह कैसे बताते हैं AB is the displacement AB is what the displacement और यह कैसे बताते हैं Vector joining the initial position to final position Vector joining the initial position to the final position तो अब हम लोग इसको कैसा बोलते हैं बच्चो final position में से initial position माइनस कर लो तो यह displacement मिल जाएगा अभी आप origin से 10 meters दूर हो कुछ समय के बाद आप 80 meters दूर चले गए तो कितना actual में displaced हुए वो बता सकते हैं 80 minus 10 70 20 और यह बहुत simple है जब motion in a straight line है तो अब हम लोग इसमें यह कहते हैं यह वाला term अभी आप याद रखना a-b यह जो displacement है यह final position vector में से क्या minus करेंगे initial position vector minus करेंगे अब आगी चलते हैं displacement बच्चो एक vector quantity है यह तो अभी हम लोग ने बता दिया displacement is what? a vector quantity तो इसमें vector quantity अगर कोई है तो यह बच्चो positive भी हो सकती है negative भी हो सकती जीरो भी हो सकता है positive तो अब यह हमने discuss कर लिया displacement positive होना यह तो discuss कर लिया displacement zero होना वो भी discuss कर लिया zero होने का मतलब क्या है कि आपने जिस point से चलना start किया उसी point पर अगर वापस आ जाएं तो जिस point से आपने चलना शुरू किया उसी point पर अगर आप वापस आ जाएं तो displacement आपका zero होना जाएं अब इसको बहुत simple example से समझे की कोशिश करना suppose this is the origin अगर कोई object यहां से चलना शुरू किया इधर की तरफ जा रहा है यह origin है याद रखना आप यहां से घर से चलना शुरू किया स्कूल की तरफ गए तो क्या होगा जैसे जैसे आप स्कूल की तरफ जाओगे तो क्या होगा displacement आपका बढ़ता जाएगा और स्कूल पहुँच गए फिर आप कुछ समय के लिए स्कूल में रुके the time for which you are staying in the school your displacement your position will be constant आपकी position जो है constant रहेगी है ना शुरू में क्या हुआ displacement बढ़ता गया आपकी position जो है origin के respect में बढ़ती चली गई स्कूल में पहुँच गए तो position constant हो गई position change नहीं होगी position change नहीं होगी मलब displacement zero रहेगा है displacement zero मलब आप वहां से हिल नहीं रहे लेकिन जैसे जैसे आप यहां की तरफ जा रहे हो तो position change होती जा रही है मलब displacement आता जा रहा है फिर उसके बाद आप घर की तरफ वापस आए घर की तरफ जब आप वापस आओगे तो क्या होगा origin के respect में आपकी position पास में आती जा रही है your position is coming near to the origin तो क्या होगा बच्चो पहले displacement इतना था फिर कम हो गया फिर और कम हो गया यहां पर आगए तो क्या हो जागा displacement 0 मलब जहां से चले थे वहीं पर अगर आगए तो displacement 0 और यहीं पर अगर नहीं रुके और घर से पीछे की तरफ चले गए तो वो negative displacement के लाएगा अगर इस direction को आपने positive direction बोला है if this direction is termed as the positive direction then this direction will be termed as what the negative direction तो displacement बच्चो कैसा रह सकता है displacement can be positive, it can be negative, it can be zero तो अब हमने आग बहुत सारी concepts जो है distance or displacement के discuss किये अब displacement को ही अभी हम लोग आगे बढ़ाएंगे next turn पर लेकिन आज जब हम लोग क्या करेंगे हमेशा की तरह जो कुछ भी आज पढ़ा है वो सब कुछ एक बार sum up कर दे रहें अब कैसा sum up होगा देखो यह distance और यह displacement तो यह क्या है लेंग्ट अफ दी अक्ट्व पाथ हम पूरा पूरा नहीं लिख रहें अब अब आपको लिखना है अब इसमें क्या को लेंगे अब आपको लेंगे अब आपको लेंगे अब आपको लेंगे अब आपको लेंगे अब एक पॉइं एक पॉइंट ए लेलो यह बी ले लो तो यह distance आ जाएगा यह पूरा बच्चो क्या जाएगा यह पर यह क्या जाएगा यह डिस्प्रेश्मेंट आ जाएगा फिर उसके बाद next है second distance बच्चो एक scalar quantity है distance is a scalar quantity ये vector है और vector है मतलब इसका कुछ direction होगा and the direction is from initial to final position हम सारे आठीर जितने भी पॉइंट से वो सब समफ कर देंगे इस्टेविल ना third distance covered बच्चो इस अल्वेस distance covered is always positive if the object travels if the object moves object अगर move कर रहा है तो ये हमीशा positive ही रहेगा क्यों length of the path जो है बच्चो कभी negative नहीं होगी, zero भी नहीं होगी लेकिन displacement बच्चो कैसा रहेगा? displacement can be positive, negative और zero positive तो अभी हमने बता दिया था origin से किसी एक particular direction को positive बोल दिया तो displacement positive is direction अगर ये direction positive है तो opposite वाला जो है बच्चो नेगेटिव रहेगा चलो, अब इसके बाद if the object starts and ends its journey at the same point then we say that the displacement will be zero अब इसके बाद distance depends on the path distance जो है path के उपर depend करेगा between the two positions कोई दो positions अगर दे हैं तो उन दो positions के बीच में कौन सा रास्ता फॉलो कर रहे हो उसके उपर depend करेगा है ना ये तो अभी हमें मालम है वहिए ये वाला रास्ता लिया इन दोनों points में या ये वाला लिया या ये वाला सब में अलग अलग आगा है लेकिन इसमें क्या बोलेंगे displacement का magnitude या displacement कह सकते हैं या does not depend on on path सारी चीज़ें आज की बच्चों आजाएंगी इस टेबल में और उसके बाल distance is greater than or equal to the magnitude of displacement इसको short में लिख दे magnitude of displacement ठीक है और इदर displacement का magnitude magnitude of displacement will be always smaller displacement of the magnitude will always be smaller than or equal to what the distance ठीक इकल का भो का बच्चों distance जो है gives information about about the path ये path के बारे मताता है बई कहीं पर A और B के बीच में आप जा रहे हो A से B तक ट्रावल कर रहे हो हमने बोला distance traveled 10 km से किसी ने बोला हमने तो A से B तक जाना वी 15 km लगा तो फिर obviously अभी आप बोलोगे कि भई आपने कोई लंबा वाला पाथ लिया होगा इधर क्या हो बोल सकते हैं displacement आप छोटा वाला पाथ ले या लंबा वाला पाथ ले हमें नो इन्फर्मेशन अबाउट पाथ कौन सा पाथ फॉलो कर रहा है इसके वर डिपेट ही नहीं करता तो बच्चों यह जो था आज का पूरा दिसक्शन दिसक्शन तो पूरे इस आज की क्लास का जो समरी है वह अभी हमने आपको इस डाग्राम में दे लिया सिर्फ एक चीज रह गई हो और बता दें के displacement का magnitude distance के बराबर कब होता है only for straight line motion when the object travels in a straight line चलो तो बच्चों वाज के लिए चला ही we will continue with some more concepts on the next time that's all for today